हेलो फ्रेंज वेल्कम दो मैं चैनल में एक एंजल आज का वीडियो बहुत खास है क्योंकि आज हम एक नए प्रोजेक्ट करने वाले हैं जिसमें आपको बहुत मजा आएगा तो आप सभी इस वीडियो को जरू देखें समझें इस वीडियो में हम नेचर के सार जूडने वाल है जिसका नाम है गार्डन ड्रिप इरिगेशन ड्रिप इरिगेशन के कई फाइदे हैं जैसे की पानी की बचचत जो की बहुत महत्वपुर्ण है So, this summer, do something new तो क्या आप Garden Drip Errigation Project के लेते यारे आएए देखते हैं क्या कैसा मगरी हमें लगती है तो आएए सबसे पहले शुरू करते हैं pot से Since this is a mini project, मैंने ये छोटे छोटे कक्स लिये हैं आगे बढ़ते हुए ये एक कोयर pot है ये coconut fiber से बना है फिर ये एक कोकोपिट है जो की coconut husk से बनते है और ये एक बड़ा सा cup है जो की tank के जगे पे काम करता है उसके साथ ये एक pipe भी है जो की हम जिसमें हम छेट कर सकते हैं और फिर drip irrigation के project के लिए हम लोग use कर सकते हैं और फिर ये और फिर ये syringe है तरी ओमर ये सिरिंज है जिक्षिन के लिए नहीं है ये ये सक करता है पानी को irrigation के लिए में पस थोड़े से seeds भी है ये है सुखे मटर के बीज ये गेहों के बीज ये mustard seeds और थोड़े से watermelon seeds और यहां पे एक skill है जिससे हम plants की height हम चेक कर सकते हैं जैसे कि मैंने कहा था मैंने चारो pots रख दिये हैं कोकोपिस भी रख दिये हैं पानी डालके और drip irrigation के लिए pipe भी लगा दिये और इस बड़े से tank या बड़े से cup में मैंने पानी भी भर दिया है और इस stick की मदद से मैं इन pots में छेट करके बीजबोंगी प्रूब प्रूब दिये हैं झाल झाल अभी बारी है सीरिंज के पिछले हिस्टी को पीछे खेलचने के लिए ताकि पानी के लिए सक्षन पैदा हो तो चलिए करते हैं और अब छेत करने के लिए हमारे स्पेशल गेस्ट यानि की मेरे दादा जी आएंगे तेंक यू ये प्रोजेक्ट बहुत बढ़िया है अभी हम इसमें चीर करके ड्रिप इरिगरिशन स्टार्ट करेंगे कर दो जाएंगे आप देख सकते हैं दीरे दीरे पानी निकल रहा है वाव कितना खुब्स रहत है वाव कितना खुब्स रहत है और यह प्रोजेक्ट हमने पूरा करके दिखाया और अभी यह चो ट्यूब है उसमें से पानी आ रहा है यह प्रोजेक्ट आपको कैसा लगा वह हमें जरूबंता हिया और आप अपने घर में गार्डन घ्रिप इरिगेशन प्रोजेक्ट अप कर सकते हैं इससे पारी की बचचत होगी और किलत नहीं होगी if you like my video, hit like, comment and also subscribe to my channel and press the bell icon to stay updated for my latest videos so till then, bye